देश के महान सहाइतिकार मुंशी प्रेमचन का आज जनम दिन है 31 जुलाई 1880 को जनमे प्रेमचन एक महान लेखक होने के साथ साथ आम जनता की लेखक भी थे उनका असली नाम धन पतराय था लेकिन सहाइति में उनकी ख्याती ने उन्हें प्रेमचन बना दिया वे हिंदी के साथ साथ उर्दू लेखन भी करते थे उर्दू लेखन में उन्होंने अपना नाम नवाब राय रखा था आज मुंशी प्रेमचन के जैनती पर राशानी भोपाल के कॉंगरिस कारेले में कारक्रम का आयज़न किया गया इस मौके पर कॉंगरिस के वरिष्टनीता और पुर्व केंद्री मंत्री सुरेश पचारी ने कहा कि देश के आज़ादी में उनकी एहम भूमी का रही है मुंशी प्रेमचन जी की आज जन्मति थी है मुंशी प्रेमचन जी जिनका बचपन का नाम धन्पत राय हुआ करता था उन्होंने बहुत कटनाई का सामना करते हुए आर्थिक परिशानियों का सामना करते हुए अपनी पढ़ाई की, वो पन्यास लिखे, कहानिया लिखे और देश में एक वातवन निर्मित किया घर में भी उन्होंने बहुत परिशानिया जेली क्योंकि बच्पन में उनकी मा स्वर्क सिधार गई थी उनके पिताजी ने जब दूसरी शादी की, तो उन्हें काफी परिशानियों का मुशी प्रेम चंजी को जिनका बच्पन का नाम धन्पत रहे था सामना करना पड़ा लेकिन उन्होंने इस सब के बावजोद भी अपनी पड़ाई जारी रखी और उन्होंने अपने उपन्यास और कहानियों के जरिये देश में एक अनुकूल वातवन निर्मित किया हम उनकी जन्वतिती पर आज उने विनम विनमन करते हैं प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी मुशी प्रेम चंजी को